Hello children, today I'll discuss how you will do multiplication in chapter measurement. So here I have written one example and through this example I'll explain the topic. Example 1. Example 1 is 15 liter and 819 milliliter by 12. Means आपको 15 लीटर और 819 मिलीलीटर्स को मल्टीप्लाई करना है 12. वैसे तो ये सिंपल Multiplication की तरह ही होता है, लेकिन इसको जब करते हैं तो इसके लिखने का तरीका थोड़ा सा अलग होता है। Now look at the solution. Litres और मिलीलीटर्स को थोड़ा सा अलग करके लिखेंगे, जिससे लीटर्स के नीचे आप लीटर्स का नंबर लिखें और मिलीलीटर्स के नीचे मिलीलीटर्स का नंबर लिखें। तो लीटर्स का जो नंबर है वो है 15, वो मैंने लीटर्स के नीचे लिख दिया, और मिलीलीटर्स का नंबर है 819 जो मैंने मिलीलीटर्स के नीचे लिख दिया। अब आपको इस नंबर को मल्टीप्लाई करना है 12 के साथ। सिंपल Multiplication है, पहले 2 के साथ ऊपर वाला पूरा नंबर मल्टीप्लाई करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में 1 के साथ पूरा नंबर मल्टीप्लाई करेंगे। अब आपको एक बात का ध्यान रखना है बेटा, मिलीलीटर्स के 3 प्लेसेस होते हैं, तो 3 प्लेसेस तक ही आप नंबर लिखेंगे। अगर उसके बाद कोई नंबर आता है तो वो नेक्स्ट प्लेस पे शिफ्ट हो जाएगा। कैसे, देखिए, टू नाइन ज़ा एटीन, तो 18 का 8 और 1 नेक्स्ट नंबर के ऊपर कैरी। टू वन ज़ा टू और 1 ऐड करेंगे 3। नाउ टू एट ज़ा सिक्सटीन, तो 16 का 6 इधर और जो नेक्स्ट हमारा 1 नंबर आया वो नेक्स्ट नंबर के ऊपर यानी लीटर वाले नंबर के ऊपर कैरी हो जाएगा। वो आप इधर नहीं लिखेंगे, इधर आप मिलीलीटर के नीचे सिर्फ आपके 3 प्लेसेस होते हैं, तो 3 प्लेसेस पूरे हो गए, तो 1 कहाँ गया, नेक्स्ट नंबर के ऊपर कैरी। टू फाइव ज़ा टेन, टेन के अंदर 1 ऐड करेंगे 11, 11 का 1 आपका नीचे और 1 नेक्स्ट नंबर के ऊपर कैरी। टू वन ज़ा टू और उसके अंदर आप 1 ऐड करेंगे तो आपका आ गया 3। अब नेक्स्ट स्टेप के अंदर जैसे जनरल Multiplication के अंदर करते हैं क्रॉस या जीरो, तो एक प्लेस पे तो इसका क्रॉस आ गया। अब 1 को मल्टीप्लाई करेंगे ऊपर वाले पूरे नंबर के साथ, वन नाइन ज़ा नाइन, वन वन ज़ा वन, तो देखिए यहाँ तक वन वन ज़ा वन तक पूरे 3 प्लेसेस कवर हो गए। अब जो वन एट ज़ा एट है वो आपका इधर वाले प्लेस पे आ जाएगा, इधर नहीं आएगा। वो कहाँ आएगा, इधर लीटर के नीचे इधर वाले प्लेस पे आएगा। तो वन एट ज़ा एट आप इधर लिखेंगे, उसके बाद वन फाइव ज़ा फाइव एंड वन वन ज़ा वन। तो इस चीज का आपको बहुत ध्यान रखना है Multiplication में कि इसके 3 प्लेसेस ही होते हैं, उसके आगे अगर कोई नंबर आएगा तो वो आप नेक्स्ट प्लेस पे लिखेंगे। अब एडिशन करना है इन नंबर्स का, सिंपल एडिशन है। 8 के अंदर 0 कुछ नहीं है, 0 है तो 8 आ गया। 3 के अंदर 9 ऐड करेंगे 12 आएगा, 12 का 2 नीचे 1 ऊपर, 6 एंड 1 7 और 1 8, 8 आ गया। Then 1 and 8 9, 3 and 5 को ऐड करेंगे 8 आ जाएगा और 1 का 1, तो आपका आंसर आ गया 189 लीटर्स एंड 828 मिलीलीटर्स।
I hope this topic is clear to you. Now you have to practice some more questions from your book for your good understanding. Thank you.